कल भाजपा की केंदर सरकार ने CA लागो करने का नोटिफिकेशन जारी किया है 10 साल देश पे राज करने के बाद एन चनाव के पहले इन लोगों को CA की बात करनी पड़ रही है अगर 10 साल में कुछ अच्छा काम कर लेते तो शायद आज CA की जगे अपने कामों पे वोट मांग रहे होते आज देश के सामने सबसे बड़ी समस्या महंगाई और बेरोजगारी की है किसी को भी घर चलाना मुश्किल हो रहा है इतनी ज्यादा महंगाई हो गई है कमर तोड महंगाई हो रही है उधर हमारे युवा दरदर की ठोकरे खा रहे हैं रोजगार के लिए उनके ओपर डंडे लाठियां बरसाई जा रही है ऐसे में सरकार बेरोजगारी और महंगाई का समादान ढूंडने की बजाए सीए की बात कर रही है तो यह बड़े दुख की बात है यह सीए आखिर है क्या बीजेपी की केंदर सरकार का कहना है कि तीन देश बांगलदेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान इन तीन देशों के अल्प संख्यक जो हैं वह अगर भारत की नागरिकता लेना चाहें तो उन्हें भारत की नागरिकता दे दी जाएगी इसका मतलब बड़ी संख्या में यहां से अल्प संख्यों को हमारे देश में लाया जाएगा उनको रोजगार दिये जाएंगे, उनके लिए घर बनाये जाएंगे, उनको यहां बसाया जाएगा, अजीब बात है ना, बीजेपी की केंदर सरकार से हमारे बच्चों को रोजगार दिये नहीं जा रहे, पाकिस्तान से लोगों को लाके उनके बच्चों को रोजगार देना चाहते हैं हमारे लोगों के पास तो घर नहीं है भारत के तो धेरो लोग बेघर हैं लेकिन बीजेपी वाले पाकिस्तान से लोगों को लाके उन्हें भारत में बसाना चाहते हैं उनको घर देना चाहते हैं हमारे रोजगार उनके बच्चों को देना चाहते हैं हमारे हक के घर उनमें पाकिस्तानियों को बसाना चाहते हैं भारत सरकार का जो सरकारी पैसा हमारे परिवार और देश के विकास पे खर्च होना चाहिए वो पैसा पाकिस्तानियों को भारत में बसाने पे खर्च किया जाएगा इन तीन देशों में लगबग धाई से तीन करोड अल्प संख्यक हैं ये तीनों बहुत गरीब देश हैं जैसे ही भारत के दर्वाजे खुलेंगे इन तीन देशों से भारी भीड हमारे भारत में आ जाएगी अगर इन धाई तीन करोड में से डेड़ करोड लोग भी भारत आ गए तो कौन देगा इनको रोजगार कहां बसाओगे इनको बीजेपी वाले अपने घर में बसाएंगे क्या इनको इनके अपने घर में रखेंगे क्या इनको बीजेपी वाले देंगे क्या इनको रोजगार क तो प्रश्न उठता है कि बीजेपी ऐसा क्यों कर रही है कही लोगों से मैंने बात की कुछ लोगों का कहना है कि ये पूरा का पूरा खेल वोट बैंक बनाने की गंदी राजनी थी है इन तीनों देशों से डेड़ दो करोड लोगों को अगर भारत ले आया गया और उनको युगियां डालकि अगर इन लोगों को वहां बसाया गया तो वहां वीजेपी का एक पक्का वोट बैंक तैयार हो जाएगा बीजेपी के वोट बढ़ जाएंगे और आने वाले इस चनाव में तो नहीं आने वाले भविश्य के चनाव में बीजेपी को इससे बहुत सालों में 11 लाक से जादा भारत के बड़े-बड़े अमीर उद्योपती और व्यापारी भारत छोड़के चले गए यह लोग भारत में फैक्टरी चलाया करते थे इंडस्ट्री चलाया करते थे बड़े-बड़े व्यापार किया करते थे लाखों लोगों को नौकरी देते थे रोजगार देते थे यह बीजेपी की गलत नीतियों और उनके अत्याचार से तंग आके भारत छोड़के चले गए अगर बीजेपी को लाना ही है तो इन लोगों को वापस भारत लेके आओ ना जो भारत छोड़के चले गए यह भारत आएंगे इनके पास पैसा है भारत में करेंगे नहीं नहीं फैक्टरियां खोलेंगे नहीं व्यपार खोलेंगे अपने बच्चों को रोजगार मिलेगा यह क्या बत्तमीजी है कि बांगलादेश के पाकिस्तान के और अफगानिस्तान के लोगों को हमारे देश में लाके बसाएंगे और उनको हमारे बच्चों के हक के रोजगा रूम को देंगे ये लोग कह रहे हैं कि 2014 के पहले आई हुए घुसपैटियों को इन नागरिक्ता दी जाएगी ऐसा नहीं है ये तो शुरुवात है एक बार ये सिलसला चालू हो गया एक बार दर्वाजे खुल गए तो फिर बहुत बड़ी संख्या में पाकिस लेना अगले चनाव में ये बीजेपी वाले इस तारीख को बढ़ा के 2024 कर देंगे कि 2024 के आई हुए पहले वाले लोगों को दी जाएगी और फिर इसे और आगे बढ़ा देंगे मोटी मोटी बात यह है कि पाकिस्तानियों और बांगलादेशियों के लिए भारी संख्या मे भारत आने के लिए बीजेपी सरकार ने दरवाजे खोल दिये ये देश के लिए बेहत खतरनाक है और इसका सबसे ज़्यादा खामियाजा उत्तरपूर नौर्थ इस्टन स्टेट्स भुगत रहे हैं खासकर असाम इलीगल माइग्रेंट जो आए हैं उनको हम नागरिक्ता द्यादेंगे उनको बसाएंगे असाम में बसाएंगे असाम के लोग बहुत नौराज हैं एक तरह से देखा जाए तो हीमंत व Dann turkey मुक्हमंत्री है उन्होंने धोखा दिया अपने लोगों को अपने असाम के लोगों की खातिर उने का विरोध करना चाहिए था उन्हें कहना नौकरियां अपने बच्चों के रोजगार दूसरे देश के लोगों को किसी हालत में नहीं देंगे